हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel, welcome back to another new video. मैं हूं सादिया, आप लोगों के पास लेके आ गई हूं और एक मज़ेदार और ब्यूटीफुल रेसिपी। तो मेरी वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगता हो तो लाइक, कमेंट, शेयर, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। तो चलिए फटाफट वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर एक कप मैंने सूजी ले लिया है, वज़न में ये जो है 200 ग्राम है। अब जो इसके अंदर डाल देना है एक पिंच नमक, इससे जो है स्वाद को बैलेंस करता है। इसको मैं मिक्स कर देती हूँ पहले सूखा इंग्रेडिएंट्स को, उसके बाद जो है इसके अंदर ऐड कर देना है दूध। जितनी क्वांटिटी का दूध हमने जो है, जितनी क्वांटिटी का सूजी लिया था उतनी ही क्वांटिटी हमको लेना है दूध की। दूध और सूजी सेम क्वांटिटी लेना है। दूध थोड़ा सा गुनगुना गर्म लेना है, इससे सूजी बहुत ही अच्छी तरह से जल्दी जल्दी फूलने में मदद होगी। तो बिल्कुल गुनगुना गर्म दूध का इस्तेमाल करिए, बहुत ही अच्छी तरह से जो है अब मिक्स कर देना है। और फिर जो है सूजी को रेस्ट के लिए छोड़ देना है करीबन पंद्रह मिनट तक। कम से कम पंद्रह मिनट तक सूजी को रेस्ट के लिए छोड़ना है। इससे जो है सूजी बहुत ही अच्छी तरह से फूल जाएगा और दूध को जो है बहुत ही अच्छी तरह से एब्जॉर्ब कर लेगा। तो चलिए इसको ढक देते हैं और जो है मिलते हैं इसके बाद पंद्रह मिनट बाद। पंद्रह मिनट हो चुका है, एक बार चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं सूजी बिल्कुल फूल के डबल हो चुका है, दूध बिल्कुल एब्जॉर्ब कर लिया है। थोड़ा सा फास्ट में एक मिनट तक इसको अच्छी तरह से फेंट लेती हूँ। इससे जो है सूजी बिल्कुल मिक्स हो जाएगी, बहुत ही अच्छी तरह से ब्लेंड हो जाएगी। तो यहाँ पर जो है अभी बहुत ही गाढ़ा बैटर हो चुका है। तो थोड़ा सा दो से तीन चम्मच यहाँ पर जो है वैसे ही गुनगुना गर्म दूध मैं डाल रही हूँ। तो अभी बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर देती हूँ। बैटर का कंसिस्टेंसी आप लोग देख सकते हैं कैसे हुआ है। इस तरीके का ही जो है आप लोगों को बैटर को तैयार करना है। तो चलिए इसको साइड में रखते हैं और आप लोगों को जो है दिखा देते हैं इसके लिए और भी क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत है। यहाँ पर देख सकते हैं मैंने जो है नारियल ले लिया है, नारियल को मैंने खींच लिया है, कच्चे वाले नारियल का ही मैंने इस्तेमाल किया है। उसके साथ यहाँ पर जो है मैंने गुड़ ले लिया है, गुड़ को भी मैंने बहुत ही अच्छी तरह से ग्रेटर से मदद से ग्रेट कर लिया है। अब मैं तीन कटोरी ले लिया हूँ और जो है सेम साइज़ का है कटोरी, इसीलिए मैं इस कटोरी में इस्तेमाल करी हूँ। थोड़ा सा तेल ब्रश कर लेते हैं, इससे जो है जब हमारा pitha बन जाएगा बहुत ईजीली अनमोल्ड हो जाएगा, इसीलिए जो है मैं अब इसमें तेल ब्रश कर लिया हूँ। तो कटोरी वगैरह को मैं एक साइज़ का कर लेती हूँ। उसके बाद जो है जब आप लोग बनाएंगे तब इसके अंदर हमको डाल देना है बेकिंग पाउडर। जो बेकिंग की चीज़ों में इस्तेमाल होता है उसी को मैं एक चम्मच डाल रही हूँ। डालने के बाद बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर देती हूँ ताकि जो है पहले से जो है ये फर्मेंट ना हो जाए, इसलिए मैं बाद में डाल रही हूँ।
थोड़ा सा जो है ये pitha केक की जैसा लगता है खाने में और बहुत ही मज़े का, बहुत ही टेस्टी। तो अब जो है मैं बैटर इसके अंदर डाल देती हूँ, आप लोगों को दिखा देती हूँ इसको किस तरीके का सेट करना है। तो मैं जो है सबसे पहले एक एक चम्मच जो है बैटर को नीचे की तरफ डालूँगी ताकि जितना भी है वो तीनों सेम साइज़ का बने। इसकी वजह से मैं एक एक चम्मच करके सबसे पहले बैटर को डाली हूँ। उसके बाद इसके अंदर जो है हमको नारियल डाल देना है। कच्चे वाला नारियल खींच लिया है। आप लोग जो है इसको मिक्स में पेस्ट भी बना सकते हैं, आप लोगों की मर्ज़ी। तो नारियल आप लोग अपने हिसाब से जो है थोड़ा ज़्यादा या कम डाल सकते हैं। सूखा नारियल का इस्तेमाल ना करिए, आप लोग जो है कच्चे नारियल का ही इस्तेमाल करिए। इसके ऊपर से जो है अब गुड़ डाल देना है हमको। गुड़ को थोड़ा थोड़ा करके इस तरीके का ही जो है फैला देना है। गुड़ आप लोग अपने मीठे के अनुसार जो है डाल सकते हैं, क्योंकि अभी जो है ठंडी का मौसम आ रहे हैं, गुड़ बहुत ही जगह पे जो है अवेलेबल मिल जाते हैं। अब बैटर जितना भी बचा हुआ है सबको मैं पहले एक एक चम्मच डाल दूँगी, उसके बाद जितना भी बचेगा मैं सभी में डिवाइड कर लूँगी। तो फ्रेंड्स, इतनी देर तक वीडियो जो है आप लोग अगर आ ही गए हो तो आप जो है वीडियो को एक लाइक नहीं किया है तो आप लोग लाइक करिए। ज़्यादा अच्छे लगी हो तो फैमिली फ्रेंड में वीडियो को शेयर भी किया करें। मेरे चैनल पे आज अगर आप लोग न्यू आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही में बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए, ताकि इसी तरीके का रेसिपी आप लोगों के पास नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाए। मैं थोड़ा सा इस तरीके का टैप कर रही हूँ, इससे जो है इसका एक्स्ट्रा जो बबल है वो बिल्कुल निकल जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं बैटर जो है बिल्कुल रेडी हो चुका है। बहुत ही अच्छा दिखने के लिए यहाँ पर जो है मैं किशमिश का इस्तेमाल करी हूँ। तो ज़्यादा खूबसूरत दिखने के लिए ही किशमिश को इस्तेमाल करना है, नहीं तो आप लोग इसको स्किप भी कर सकते हैं। इसको जो थोड़ा सा मैं फ्लावर जैसे सजा रही हूँ, इससे बहुत ही खूबसूरत लगेगा pitha होने के बाद दिखने में। और आप भी, भी देख सकते हैं कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। तो ये टोटली ऑप्शनल है, आप लोग इसकी जगह पे बादाम या फिर आलमंड, काजू ये सब भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर फॉइल पेपर से थोड़ा कवर कर रही हूँ क्योंकि मैं पानी के ऊपर स्टीम करूँगी। आप लोग अगर मोमो जैसा इसको स्टीम करेंगे तो फिर इसको कवर करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो इसको मैं कढ़ाई में करूँगी तो पहले मैं पानी डाल रही हूँ, उसके बाद जो है मैं एक स्टैंड बिठा दूँगी। आप लोग कोई भी प्लेट को उल्टा करके इसके अंदर डाल सकते हैं पतले साइज़ का। तो अब इसके ऊपर जो कटोरी हमने तैयार करके रखे थे उस तीनों कटोरी को जो है एक साइड साइड से बिठा देंगे। फॉइल पेपर डालने से जो है एक्स्ट्रा पानी जो स्टीम होगा ना वो इसके ऊपर नहीं आएगा, इसकी वजह से जो है मैंने इसको कवर कर दिया है। अब ढक देती हूँ। ढकने के बाद जो थोड़ा सा होल दिख रहा है उसको भी मैं कवर कर लूँगी। इससे क्या होगा, जितना भी अंदर का स्टीम रहेगा वो बाहर बिल्कुल भी नहीं आएगा, जल्द से जल्द जो है स्टीम हो जाएगा। ये स्टीम करने में मेरा टोटली टाइम दस मिनट लगा था। अगर आप लोग मोमो स्टैंड में स्टीम कर रहे हैं तो थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लग सकती है, तो इसीलिए जो है सभी को अलग कम या फिर ज़्यादा टाइम लग सकते हैं। तो मैं जिस प्रोसेस से बता रही हूँ, अगर इस प्रोसेस से आप लोग करेंगे तो फिर आप लोग का दस मिनट लगेगा।
तो यहाँ पर दस मिनट हो चुका है। अब जो है मैं एक बार चेक कर लेती हूँ किस तरीके का जो है ये फूल के तैयार हो चुका है। बहुत ही ज़्यादा फूल के बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो चुका है। अभी बहुत ज़्यादा गर्म है तो आप लोग जो है इसमें टूथपिक डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। ऊपर से ही अगर बिल्कुल ड्राई ड्राई लगे तो ही पता चलेगा। देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा जो है हमारा जो bhapa pitha है वो बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा फूल के तैयार हो चुका है। तो अभी चलिए इसको बिल्कुल ठंडा होने के बाद ही इसको अनमोल करना है। गर्मा गर्म अनमोल करेंगे तो फिर ये टूटने का डर रहता है। बिल्कुल ठंडा हो जाने के बाद इसको जो है अनमोल करिए। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट बताना। अल्लाह हाफिज़।